Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट Civics का lecture videos लेकर आ चुका हूं, जिसमें हम 8th standard के लिए पढ़ने वाले हैं Civics सब्जेक्ट का चैप्टर नंबर 5, जिसका नाम है state government. तो state government यानी कि क्या होता है state government, यानी कि आपका एक स्टेट होगा, उसकी गवर्नमेंट कैसे रोल प्ले करती है। और आप जैसे कि आप जानते हो कि हम महाराष्ट्र में रहते हैं, maharashtra board का सिलेबस पढ़ते हैं, तो हम महाराष्ट्र की ही बात करेंगे। यानी कि आज ये जो वीडियो होगा, ये जो चैप्टर होगा जिसका नाम है state government, इसमें हम बात करेंगे कि महाराष्ट्र के अंदर किस प्रकार गवर्नमेंट होती है, क्या क्या उसके फंक्शंस होते हैं, कौन कौन से इसमें मेंबर्स होते हैं, एमएलए क्या होता है, उनके क्या क्या चीजें होती है, विधानसभा विधान परिषद क्या होता है, ये सब चीज इस चैप्टर में पढ़ेंगे। लेकिन आज पहला लेक्चर है, लेक्चर नंबर 1 है, तो इसको आराम से पढ़ेंगे। आज सिर्फ इंट्रोडक्शन दूंगा इस चैप्टर का, फिर जैसे जैसे लेक्चर्स आएंगे वैसे वैसे हम आगे बात करेंगे और ये चैप्टर को कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो शुरुआत करें। लेकिन एक चीज और आपको मैं बता दूं कि यार आप 8th standard में हो तो आपका बाकी जो साइंस सब्जेक्ट है, पूरा साइंस सब्जेक्ट है, जितने भी चैप्टर्स हमने कंप्लीट किए हुए हैं, ऑलरेडी कंप्लीट किए हुए हैं, तो टेंशन मत लेना। बहुत सारे लोग सोचते होंगे कि सर सिर्फ ज्योग्राफी और हिस्ट्री पढ़ा रहे हैं। आपको मैं बता दूं यार, इसके पहले हमने लगातार सिर्फ और सिर्फ साइंस और मैथ्स ही पढ़ाया लगभग एक साल से, तो पूरा साइंस और मैथ्स पहले कंप्लीट कर दिया था, हिस्ट्री ज्योग्राफी वगैरह लेट चालू किया, इसके लिए ये अभी खत्म होने वाला है, ये भी 99% कंप्लीट हो गया, एक दो चैप्टर बचे, ये भी कंप्लीट हो जाएगा। तो आप लोग की जिम्मेदारी ये है कि आप अपने तरीके से पढ़ाई करते रहो। आपके लिए पूरा कंटेंट, पूरा वीडियोस अवेलेबल है, आप हमारे प्लेलिस्ट में देख सकते हो, या फिर आप डायरेक्टली सर्च करोगे जो भी चैप्टर आप पढ़ना चाहते हो, सिर्फ सर्च कर लेना, आगे Jrtutorials लिख देना, आपको वो वीडियो देखने मिल जाएंगे। तो अच्छे से लेक्चर बाय लेक्चर पढ़ाई करते रहना, ठीक है। और आपके लिए हमने एक नया चैनल भी स्टार्ट किया जिसका नाम है Jrtutorials national study. उसमें हम एनिमेशन के साथ आपके लिए कुछ वीडियोस डाल रहे हैं जिसमें आपका एनसीईआरटी और सीबीएसई का पैटर्न रहेगा। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो प्लीज वो चैनल पे चले जाना। लेकिन आपके अगर कोई फ्रेंड्स है जो सीबीएसई बोर्ड में पढ़ते हैं तो उनको जरूर से वो शेयर कर देना। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा हमारे न्यू चैनल का, ठीक है। तो जरूर जाना, चैनल को subscribe कर देना। ओके, चलिए आ जाते हैं टॉपिक पे जिसका नाम है state government. तो सबसे पहले आप जानते हैं दोस्तों, हमारा जो सरकार है, हमारा जो state government है, ये किसके बारे में है? महाराष्ट्र के बारे में है, ठीक है। तो हमारा महाराष्ट्र दोस्तों देखा जाए तो one of the biggest state in India, ठीक है। आप जानते हो एरिया वाइज तो चलो सबसे बड़ा नहीं है, लेकिन आप देखोगे तो हमारे महाराष्ट्र में काफी ज्यादा एक तरीके से पॉलिटिकल चीजें होती है, ठीक है, और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है महाराष्ट्र। जैसे कि जो पॉलिटिकल पार्टी महाराष्ट्र के इलेक्शंस को जीत जाते हैं वो एक तरीके से बहुत ज्यादा उनका रुतबा हो जाता है। और आप जानते हो कि आज के डेट में भी हमारे महाराष्ट्र में एक गवर्नमेंट है जिसको महाविकास अघाड़ी बोला जाता है, जिसमें शिवसेना, कांग्रेस एंड एनसीपी, ठीक है ना, ये तीनों ने मिलके एक गठबंधन किया हुआ है जिसके वजह से हमारी गवर्नमेंट चल रही है। लेकिन ये जो सरकार जो चल रही है, ये जो गवर्नमेंट, जो state government हमारी जो चल रही है, इसमें क्या क्या चीजें होती है, तो हमने प्रीवियस लेक्चर्स में से कई सारी चीजें डिस्कस की थी, जैसे कि यूनियन पार्लियामेंट क्या होता है, यूनियन एग्जीक्यूटिव्स क्या होते हैं, हमारे इंडिया में जुडिशियल सिस्टम कैसे होते हैं, कैसे जजेस बैठते हैं, जजेस को कौन अपॉइंट करता है, प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं, क्या क्या उनका रोल होता है, ये सभी चीज हमने प्रीवियस लेक्चर्स में ही डिस्कस कर लिया था। और इस वीडियो के अंदर हमको बता, आपको मैं बताना चाहूंगा कि हमारा जो सिस्टम है, जो कि ये फेडरल सिस्टम, अगर मैं बात करूं ठीक है, हमारा जो सिस्टम है फेडरल सिस्टम की अगर मैं बात करूं दोस्तों, तो गवर्नमेंट में ना दो लेवल होते हैं, ठीक है। तो फेडरल देखा जाए तो सेंट्रल गवर्नमेंट, फेडरल सिस्टम यानी सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर दो लेवल होते हैं। तो एक लेवल जो होता है जो पूरे कंट्री को कंट्रोल करता है, जैसे कि आप जानते हैं कि हमारी एक सरकार है जो पूरी कंट्री को कंट्रोल करते हैं और एक सरकार ऐसी है जो हमारे सिर्फ स्टेट के ऊपर या फिर रीजन के ऊपर ध्यान देती है, जैसे कि आप जानते होंगे। इसीलिए हमारे देश की एक मुख्य गवर्नमेंट होती है जो आज के डेट में आप देखोगे तो आज के डेट में हमारी सेंटर में गवर्नमेंट कौन है, पूरी इंडिया को कौन कंट्रोल करती है, कौन सी गवर्नमेंट, बीजेपी गवर्नमेंट कंट्रोल करती है। यानी कि जो भाजपा है उन्होंने इलेक्शन जीता और उन्होंने अपना सरकार बना लिया, इसीलिए वो गवर्नमेंट रन कर रही है पूरे कंट्री में। लेकिन वो महाराष्ट्र में जीत नहीं पाई, जितना उनको वोट मिलना चाहिए था पूर्ण बहुमत के साथ उतना नहीं मिला, तो इसीलिए बाकी तीन पार्टी को भी नहीं मिला था। लेकिन ये तीन पार्टी ने मिलकर क्या कर दिया, अपना जितना बहुमत के लिए आंकड़ा चाहिए होता है जीतने के लिए उतना ये लोग ने क्रिएट कर दिया, तो इनकी सरकार बन गई। यानी कि आप देखोगे तो स्टेट में कुछ और लोग की गवर्नमेंट है, सेंटर में कुछ और लोग की गवर्नमेंट है। स्टेट में जो वर्किंग होता है गवर्नमेंट का वो एक अलग तरीके से होता है और पूरे सेंटर में जो एक तरीके से वर्किंग होता है गवर्नमेंट का वो एक अलग तरीके से होता है। यानी कि दोनों के दोनों जो पार्टीज हैं वो अलग अलग काम करती है, दोनों के दोनों जो चीजें हैं, सेंटर हो चाहे स्टेट हो, ये दोनों अलग अलग होता है। तो अगर हम इसके थोड़ा सा बैकग्राउंड के ऊपर जाने की कोशिश करेंगे, क्या इनका बैकग्राउंड है वो हम लोग थोड़ा डिस्कस करें, तो आपको समझ में आएगा कि महाराष्ट्र में या फिर आप कोई भी state government की अगर बात करें कि हमारा जो पूरा फैलाव है, यानी कि आप देखोगे पूरे हमारा इंडिया जो है एक बहुत बड़ा कंट्री है जिसमें एक बहुत सारे स्टेट्स हैं, जैसा कि आप जानते हो। और हर स्टेट में क्या होता है, एक अपने तरीके से इलेक्शन होते हैं। जैसे एक सेंट्रल इलेक्शन होता है वैसे एक स्टेट वाइज भी इलेक्शन होता है। एंड वो एक जैसे कि सेंट्रल में हर पाँच साल पे इलेक्शन होता है, वैसे ही स्टेट में भी हर पाँच साल पे इलेक्शन जो है करवाया जाता है। और हमारा इंडिया अलग अलग राज्यों का शहर है, देश है, माफ करना, हमारा जो भारत है वो अलग अलग राज्यों का क्या है, देश है। और ये हर राज्यों में अलग अलग तरीके से बात की जाती है, लैंग्वेजेस अलग अलग होते हैं, कल्चर अलग अलग होते हैं, रिलीजियन अलग अलग होते हैं, ऐसे कई सारे चीज़ें आपको वहां पे देखने मिल जाएंगे। और इसीलिए बहुत ज़्यादा डाइवर्सिफाइड कंट्री हमारे इंडिया को माना जाता है। और उसी हिसाब से जो है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर भी क्या होता है, वो चीज़ें दिखती है, ठीक है। अब यहाँ पे बात करें कि हम जो अकॉर्डिंगली होता है, यानी कि जो स्टेट है, जैसे महाराष्ट्र में आप देखोगे तो जो मराठी लैंग्वेज है ये इधर का मोस्ट डिमांडिंग लैंग्वेज है, क्योंकि यहाँ पे महाराष्ट्रियन पीपल है and the local language here is the Marathi. तो मराठी बोलने सबको आना चाहिए, या फिर आप एक तरीके से आप बोल सकते हो कि मराठी समझ में आना चाहिए, आप इस, इस प्रकार का बोल सकते हो। कुछ बेसिक लैंग्वेज थोड़ा बहुत समझ में आना चाहिए, क्योंकि इसीलिए यहाँ पे आप जितने भी बचपन से आप पढ़ाई करते हो तो हमें मराठी लैंग्वेज जो है कंपलसरी किया जाता है, क्योंकि यार हम महाराष्ट्र में रहते हैं तो एक लोकल लैंग्वेज जो होता है उस राज्य का वो हमें पढ़ाया जाता है। तो सेम उस प्रकार आप बंगाल में चले जाओ तो बंगाली लैंग्वेज आपको पढ़ना पड़ेगा, आप यूपी में चले जाओ तो शायद उधर का लैंग्वेज पढ़ना पड़ेगा, गुजरात में चले जाओ तो गुजरात का एक लैंग्वेज होता है वो आपको पढ़ना पड़ेगा। तो एक लोकल लैंग्वेज जो होता है वो कंपलसरी होता है, ठीक है ना। एक टाइम के बाद दसवीं तक पढ़ने के बाद दसवीं तक कंपलसरी होता है, लेकिन एक टाइम के बाद उसको ऑप्शन में आप डाल सकते हो, कोई परेशानी नहीं होती है, ठीक है।
अब अगर हम बात करें यहाँ पे कि जो हमारा गवर्नमेंट का जो नेचर होता है, बेसिकली अगर हम बात करें वो ऑलमोस्ट हर राज्य का सेम होता है, यानी कि जो गवर्नमेंट का जो नेचर होता है वो एवरी स्टेट के लिए, हर स्टेट के लिए क्या होता है, ऑलमोस्ट सेम होता है। जो फंक्शन होता है, जो वर्किंग होता है, उनके भी एक चीफ मिनिस्टर बनेंगे, एक डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर बनेगा, एक होम मिनिस्टर बनेगा स्टेट लेवल का, तो ये सब चीज होता है। तो हर स्टेट के लिए क्या होता है, सेम होता है। लेकिन एक एक्सेप्शन है इसमें, except the Jammu and Kashmir. ये क्यों मैं बोल रहा हूं, क्योंकि आपको पता है जम्मू एंड कश्मीर में आर्टिकल 370 था। ये आपका सिलेबस जो है थोड़ा पुराना है, तब उसके पहले तक, यानी कि जब आपका सिलेबस ये लिखा गया था उस टाइम तक आर्टिकल 370 उस जम्मू एंड कश्मीर में था, ठीक है। इसीलिए जम्मू एंड कश्मीर का जो इलेक्शन प्रोसेस होता था या फिर कुछ अलग ही तरीके से होता था, तो उसको हर स्टेट के लेवल पे हम सेम नहीं कंसिडर कर सकते, लेकिन आज के डेट में वो सेम हो चुका है, ठीक है। आर्टिकल 370 को हटा दिया गया है, तो ये सब चीज आपको समझना पड़ेगा। अब थोड़ा सा हम बात करेंगे स्टेट लेजिस्लेचर के बारे में। स्टेट लेजिस्लेचर, ठीक है। अब देखो स्टेट लेजिस्लेचर की अगर मैं बात करूं, अगर मैं इसकी बात करूं स्टेट लेजिस्लेचर की, तो आप एक चीज जानते होंगे कि पार्लियामेंट जो होता है वो भी मतलब एक सेंट्रल लेवल पे जैसे होता है, सेम यहां पे भी पार्लियामेंट एक स्टेट लेवल पे होता है, ठीक है ना। और हमारे इंडिया में अगर बात करें कि सिर्फ सात स्टेट ऐसे हैं जिसमें दोनों हाउस है, जैसे कि एग्जांपल के तौर में बाई कैमरल लेजिस्लेचर, और दूसरा जो है महाराष्ट्र, जो कि एक राज्य है जिसमें महाराष्ट्र हमारा एक ऐसा राज्य है जिसमें बाई कैमरल लेजिस्लेचर है, ठीक है, यानी कि दो प्रकार का लेजिस्लेचर इसके अंदर है, यानी कि ऐसे टोटल सिर्फ सात स्टेट है पूरे इंडिया के अंदर। आप देखोगे तो सिर्फ और सिर्फ सात स्टेट्स ऐसे हैं जिसमें बाई कैमरल यानी कि दो तरफा लेजिस्लेचर होता है, और उसमें से एक है हमारा महाराष्ट्र, क्योंकि हमें महाराष्ट्र बारे के महाराष्ट्र के बारे में ही पढ़ना है तो सिर्फ उसके ऊपर ही फोकस करेंगे। तो महाराष्ट्र में यहाँ पे बाई कैमरल लेजिस्लेचर है, और जो मेंबर्स होते हैं ना इसी स्टेट लेजिस्लेचर्स के, उसको ही कहा जाता है दोस्तों एमएलए। ये वर्ड तो आपने सुना होगा, जैसे बहुत सारे लोग बोलते हैं ना मैं ये एरिया का एमएलए, ऐसा पिक्चर में आपने देखा होगा, मूवीज वगैरह में आपने देखा, साउथ इंडियन मूवी में, अरे ये मैं एरिया का एमएलए है। एमएलए मतलब क्या होता है, member of the legislative assembly, ठीक है ना, member of legislative legislative assembly, ये होता है एमएलए, ठीक है ना। तो जो भी असेंबली होते हैं, ठीक है ना, लेजिस्लेचर होते हैं, उसके वो मेंबर होते हैं, जिसको मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली कहा जाता है, ठीक है, जिसको प्यार, प्यार से हम लोग एमएलए बोलते हैं। लेकिन इसके अलावा एक और चीज होता है जिसको हम लोग बोलते हैं एमएलसी। जैसे एमएलए था मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, वैसे एमएलसी है जिसको हम लोग बोलते हैं मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल। क्या बोलते हैं दोस्तों, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल, ठीक है। तो यहां पे इसीलिए दो तरफा हो गया, दो टाइप का हो गया, एक हो गया आपका एमएलए, दूसरा हो गया एमएलसी, यानी कि member of legislative assembly, member of legislative council. और इसीलिए महाराष्ट्र या फिर जो बाकी स्टेट जो मैंने बोला ये क्या है, बाई कैमरल लेजिस्लेचर होता है, इसमें दो तरफा फॉलो होता है। और अभी बात कर लेते हैं थोड़ा सा लेजिस्लेचर के बारे में महाराष्ट्र के लिए। तो लेजिस्लेचर ऑफ महाराष्ट्र, ठीक है, हमारा अगला टॉपिक है लेजिस्लेचर ऑफ महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र में किस प्रकार से लेजिस्लेचर होता है, जैसे कि अगर एग्जांपल के तौर पे बात करें कि हमारा जो महाराष्ट्र है इसमें लेजिस्लेचर में दो हाउसेस होते हैं। Legislature of Maharashtra have two houses, और ये दो हाउसेस कौन कौन से हैं? सबसे पहले है दोस्तों विधानसभा, जैसे कि आपने ये वर्ड सुना होगा विधानसभा, एंड दूसरा जो है आपका पहला हाउस विधानसभा हो गया, एंड दूसरा जो हाउस है दोस्तों वो है विधान परिषद। ठीक है, और इसके इलेक्शंस भी आप जानते हो कैसे होते हैं। तो विधानसभा, विधान परिषद, ये एग्जैक्टली क्या होता है? तो विधानसभा जो होता है दोस्तों उस वो किसके अंडर में आ जाता है? लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर में आ जाता है। विधानसभा जो होता है वो किसके अंदर में आ जाता है? लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर। ये आपको ध्यान में रखना, ये अलग अलग चीजें हैं। इसलिए तो मैंने बोला कि हमारे देश में सिर्फ सात ऐसे स्टेट है जिसमें बाई कैमरल लेजिस्लेचर है, दो तरफा लेजिस्लेचर है, ठीक है ना। और इसी में आपका महाराष्ट्र आ जाता है, one of the state is Maharashtra. और आप देख सकते हो इसमें दो तरीके से फॉलो होता है, एक होता है एमएलए जिसको बोलते हैं मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, दूसरा होता है लेजिस्लेटिव काउंसिल यानी मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल। तो यहाँ पे जो लेजिस्लेचर ऑफ महाराष्ट्र है इसमें दो हाउसेस होते हैं, पहला है आपका विधानसभा जो किसके अंडर में है, लेजिस्लेटिव असेंबली के अंडर में आ जाता है। दूसरा है विधान परिषद जो नॉर्मली क्या बोला जाता है, लेजिस्लेटिव काउंसिल। ठीक है, क्लियर है। अब ये जो विधानसभा है ये क्या होता है, ये विधान परिषद है, ये क्या होता है, ये लेजिस्लेटिव असेंबली लेजिस्लेटिव काउंसिल क्या है एग्जैक्टली अगर हम डिस्कस करेंगे तो वो हम आपको पूरा का पूरा बताएंगे कि ये सब चीज क्या होता है। लेकिन आज नहीं, इसको हम लोग बात करेंगे हमारे अगले लेक्चर में, यानी कि अगला लेक्चर फटाफट से लेकर आ जाऊंगा लेक्चर नंबर टू में, जिसमें हम पूरा डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे कि वाकई में जो विधानसभा ये होता क्या है लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर, फिर ये जो विधान परिषद है ये लेजिस्लेटिव काउंसिल के अंदर क्या होता है, इसके फंक्शंस क्या होते हैं, क्या रोल है, कौन मेंबर्स होते हैं इसके अंदर, ये सभी चीज हम डिस्कस करेंगे हमारे अगले लेक्चर में। तो आप लोग बस रेडी रहना हमारे अगले लेक्चर का, लेक्चर नंबर टू का। और जैसा मैंने स्टार्ट में बोला था कि आज छोटा सा लेक्चर होगा, इंट्रोडक्शन होगा, तो ऑलरेडी बहुत सारी चीजें हमने डिस्कस करा दी आपको state government के बारे में, और उम्मीद करता हूं कि आपको ये बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त होता है, जल्द लेकर आऊंगा आगे का पार्ट लेक्चर नंबर टू में, तो आप लोग थोड़ा सा वेट कर लेना और आपको ये कॉमेंट करके जरूर से बताना हमें कि ये वीडियो आपको कैसा लगा है, अपनी राय और सजेशन जरूर से देना। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों एंड शेयर कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, जितना हो सके उतना आप अपने दोस्तों को बताओगे कि यार ये जो सिविक्स होता है बहुत सारे लोग समझते हैं कि हमें समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन पॉलिटिकल चीजें आपको समझ में आनी चाहिए और आपको समझना पड़ेगा, क्योंकि एक टाइम के बाद बीस से पच्चीस साल के जब हो जाओगे तो आपको ये सब सब्जेक्ट में बहुत ज्यादा इंटरेस्ट आएगा कि दुनिया में पॉलिटिक्स कैसे होता है। ये बहुत ज्यादा जरूरी है। आज के बच्चे इंटरेस्ट नहीं लेते पॉलिटिक्स में, आपको लेना पड़ेगा। ये आपको पता होना चाहिए कि स्टेट में कैसे इलेक्शंस होते हैं, विधानसभा क्या होता है, विधान परिषद क्या होता है, स्टेट लेजिस्लेटिव क्या होता है, ठीक है ना, member of legislative assembly, MLA लोग कौन होते हैं, ये सब चीज आपको पता होना चाहिए एक टाइम तक, तो वो बहुत आपको काम आएगा। तो प्लीज शेयर कर देना दोस्तों के साथ, उनको भी पता चल जाए। फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि इसी के साथ हमारे बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल है हमारे प्लेलिस्ट में। ठीक है दोस्तों, तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना और साथ ही में फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हो तो चैनल को शेयर भी कर देना दोस्तों के साथ। ठीक है, तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.